असलावलेकुम मैं हूँ डॉक्टर लियस्गोर और आज हम Solubility Product के Numerical Number 2 को समगते जा रहे हैं जिसमें First Year Chemistry के Exercise Question Number 17 के ए पार्ट को समगते जा रहे हैं मैं सवाल में पुछे जा रहे है Will Cadmium Hydro Oxide precipitate from 0.01 M Solution of Cadmium Chloride at pH 9 KSP of Cadmium Hydro Oxide equal to 2.5 exponent minus 14 mol cube per dm exponent 9 इसमें कहा जा रहे हैं क्या Cadmium Hydro Oxide की precipitate बने की जब हमारे पास Cadmium Chloride जिसकी molarity यानी concentration दी गई है 0.01 mol per dm cube और इसकी pH है 9 तो क्या 9 pH पर Cadmium Chloride जिसकी molarity 0.01 दी गई है क्या उसकी वज़ा से जो Cadmium Hydro Oxide जो बन रहा है उसकी precipitate बनेगी यानी इसके लिए हमें सवाल में जा गया है Cadmium Hydro Oxide की Solubility Product की Value दी गई है 2.5 exponent minus 14 mol cube per dm exponent 9 अब सब से बिल हमें क्या गटना होगा याद रहे कि numerical future से स्टाट से बिल आगा मालूम होना चाहिए कि हमें मालूम करना होता है आईन néc product अगर आईन निक product की Value के asb से जादा अजाती है तो precipitate बनेगी और अगर आईनिक product की Value ksb से कम आती है तो precipitate बनेगा है बाई वह सब्सक्राइब है वह बिज़ेडा घृता है तो हमें गिविट क्या है कि आपकेड गें है कि अभी निए तबिए करशेशन यानि हमें गिविट है ओप जो कि जरो गए जिरो फिरो वन आधाग्ड और फिर्ट केड़ लिए और इस सवाल में के Fb की वेस्टी बेरेश्टी इस फोर्टी पर dm एक्सपोनेंट नाइए और फिर रिक्वार्ट में पुछा गया है कि क्या केडमियम हाइडरो अकसाइड की प्रिसिपिटेड बनेगी या नहीं तो मैंने या लिखा है विल केडमियम हाइडरो अकसाइड पिपिट ली अब आते हैं हम सलूशन की तरफ बढ़ते याद रहें सबसे पहले हमें क्या करना होगा आइनिक प्रोड़क्ट जो है वो मालूम करना होगा तो सबसे पहले हम केडमियम की तलाश में केडमियम की कंसंट्रेशन हम मालूम करते है केडमियम की कंसंट्रेशन क्या होगी तो केडमियम हमें जो मिलेगा वो केडमियम क्लोराइड से मिलेगा तो केडमियम कलोराइट को जब हम सलूशन में डिजॉल्फ करते हैं तो केडमियम आइन जो होता है उसे सेपरेट हो जाता है साथ ही साथ जो है वो कलोराइट आइन सेपरेट हो जाएगा तो हमने कहा कि एट केडमियम कलोराइट को डिजॉल करने से हमें एक ही केडमियम आइन मिलता है लहाज़ अगर हम बात करते हैं तो केडमियम आइन की कंसंट्रेशन की तो जो केडमियम कलोराइट की कंसंट्रेशन हमें दी गई है वही केडमियम आइन की कंसंट्रेशन होनी चाहिए क्योंकि एक केडमियम क्लॉराइट को डिजॉल करने से हमें एक ही केडमियम आइन मिल रहा है याज़ा केडमियम क्लॉराइट की जो कंसंट्रेशन हमें सवाल में दी गई है वही केडमियम आईन की कंसंट्रेशन है तो केडमियम क्लॉराइट की कंसंट्रेशन जैसा कि हमें यहाँ दी गई थी 0.01 पर 2m3 यही केडमियम आईन की कंसंट्रेशन होगी याद रहें इस निमेरिकल पिछले निमेरिकल में हमने पढ़ा था before mixing और after mixing यहां किसी solution को mix करने की बात नहीं हो रही लहाजा इसलिए यही concentration से हम ionic product calculate करेंगे अब हम आते हैं cadmium की concentration मौलुम करने के बाद hydro oxide के लिए हमें OH ion की concentration चाहिए होगी इसके लिए हम क्या गरते हैं formula जो के pH का है pH प्लस POH बड़ाबर होता है किसके 14 के सवाल में हमें जो pH दिया हुआ है वो दिया हुआ है 9 यहां plus में है अगर इसे हम equal to के उस तरफ लेके जाते हैं तो 9 हो जाएगा minus में तो 14 minus 9 हमारे पास POH की value आ जाती है वो है 5 POH का जो formula होता है वो होता है negative log of OH ion concentration अब 5 जो है यहां positive में है और यह negative log है लाज़ा minus की sign को क्या कर सकते है shift कर सकते है तो minus हमने वहाँ shift कर दिया तो यह हो जाता है 5 हो जाता है minus में और log OH ion जो है वो plus में आ जाती है अब log यहां जो है वो positive है वहाँ जाकर हो जाएगा inverse तो log inverse log inverse power exponent minus 5 तो calculator में आब log inverse और exponent 5 minus लिखोगे तो आपके बास value आ जाती है exponent minus 5 mol per dmq हमारे पास OH ion की भी concentration आ गए अब हम बढ़ते हैं आइनिक product मालूम करने की तरफ बढ़ते हैं तो आइनिक product की जब हम बात करते हैं तो आइनिक product केडमियम hydroxide की हम बात करेंगे तो केडमियम hydroxide में एक केडमियम का आइन है जबके OH ion जहें इसमें 2 हैं लहाज़ा OH ion की concentration को पर आ जाएगा power केडमियम ion की concentration जैसा कि हमने मालूम किया था वो है 0.01 इसी दे कि OH ion की concentration हमारे पास आ जाती है exponent minus 5 और इसको पर आ जाएगी power तो ionic product जब हम दोनों का calculate करते हैं तो हमारे पास value आ जाती है ionic product की solve करने पर exponent minus 12 exponent minus 12 देख इसकी unit है mole per dm cube इसकी unit है mole per dm cube लेकिन इसके अबर square आजाएगा तो mole square हो जाएगा और mole square में एक और mole अगर multiply हो जाएगा तो यह हो जाएगा mole cube इस दीडिक से dm cube इसकी unit दाइनो मीनिडिकर में dm cube है dm cube के बर square हो आएगा तो dm exponent 6 होगा और अगर एक और dm cubes में शामिल हो जाएगा तो यह हो जाएगा dm power 9 तो अब यहाँ हमारे पास आइनिक product की value आ रही है exponent minus 12 जिससे हम ksp से compare करते हैं ksp की value है minus 14 देखें दोनों में basic exponent का जो है वो क्या है फर्क अगर exponent दोनों का same हो तो फिर आगे वाली value से compare करना होगा कि कौन से number जादा है तो exponent यहाँ minus 14 है जो के minus 12 के मुकाबले में काफी छोटा है लहाजा आइनिक product की value ksp के मुकाबले में जादा आ गई है तो हमने कहा कि जब भी आइनिक product की value ksp से जादा आ जाती है तो इसका मलब क्या होती है precipitate बनेगी exponent minus 12 जो है वो greater exponent minus 12 mole q per dm power 9 जो है वो greater है 2.5 exponent minus 14 mole q per dm power 9 से तो इसको हमने bracket में डाल कर finally हमने यहाँ से लिख दिया है result तो result यह है के cadmium hydro oxide will precipitate precipitate की short form of PPT यह हमारा जो है वो answer आगी है अगर आपको हमारे यह lecture समझ में आया है तो आप हमारे इस channel को subscribe कर सकते हो जो के sinboard teaching के नाम से है subscribe करने के बाद bell icon को click करने से हमारी upload करता तमाम video की notification आपको receive हो सकती है thank you very much